नमस्कार महराष्ट के गवर्नर स्रीपी राधाकर्षन जी मुख्यमंत्री स्रिमानेकनाथ शिंदे जी केंद्रियमंत्रिमंडल के मेरे सैयोगी महराष्ट के उपमुख्यमंत्री स्री देवेंदर फणन्विज जी स्री अजीत पवार जी अन्य सभी वरिष्ट महानुभाव और महाराष्ट के मेरे प्यारे भाईयों और बहनों महाराष्टा तील सर्व शिव प्रेमी बंदू भगिनिना माजा नमस्कार आज महाराष्टा को दस मेडिकल कॉलेज की सौगात मिल रही है नागपूर एरपोर्ट के आधुनी करण और विस्तार का काम सिर्डी एरपोर्ट के लिए एक टर्मिनल बिल्डिंग का निर्माण आज इन्फ्रांस्ट्रक्तर से जुड़े इन दो एहम प्रोजेस का सलान्याद भी हुआ है मैं सभी विकास कारियों के लिए महाराष्टा के लोगों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ अभी पिछले हपते ही मैं ठाने और मुंबे गया था यहां मैट्रो समेट तीस हजार करोर के प्रोजेक्स के सुभारम का अवसर मुझे मिला इसके पहले भी अलग अलग जिलों में हजारों करोर की विकास परियोजनाएं शुरू हुई है कई शहरों में मेट्रो का विस्तार किया जा रहा है कहीं एरपोर्ट को अपग्रेड किया जा रहा है तो कहीं सडकों और हाइवे से जुड़े प्रोजेक्स तेज गती से आगे बढ़ रहे हैं इंफ्रास्रक्टर, सोलर एनरजी, टेक्स्टाइल पार्क से जुड़ी परियोजनाएं लौंच की गई है किसानों, पसुपालों को के हीत में नई पहल की गई है महाराष्ट में देश के सबसे बड़े कंटेनर पोर्ट, वधावन पोर्ट की नीव रखी गई है महाराष्ट के इतिहास में इतनी तेज गती से, इतने बड़े स्केल पर, अलग-अलग शेत्रों में कभी भी विकास नहीं हुआ हाँ, ये बात अलग है कि कॉंग्रेस के राज में इतनी ही तेज गती से, इतने ही स्केल पर, अलग-अलग शेत्रों में ब्रश्टाचार जरूर होता था भाई और बहनों, कुछ दिन पहले ही हमने मराटी भाषा को अभिजात भाषा का दर्जा दिया जब एक भाषा को उसका गवरों मिलता है, तब सिर्फ शब्द नहीं, बलकि पूरी पीडी को नए बोल मिलते हैं करोडो मराठी मानूस का दसको पुराना सपना पूरा हुआ महाराष्ट के लोगों ने जगह जगह इसकी खुशी मनाई आज महाराष्ट के गाउं गाउं से मुझे खुशी के संदेज भी भेज रहे हैं महाराष्ट के लोग अपने संदोशों में मराठी को अभिजाद भाषा का दर्जा देने के लिए मुझे धेर सारे धन्यवाद दे रहे हैं लेकिन मैं बताना चाहता हूँ ये काम मैंने नहीं आप सब के आशिरवाद ने किया है महाराष्ट के विकास का हर प्रयास छत्रपति सिवाजे महाराच बाबा साब आमबेड कर जोति बाफुले सावित्री बाई फुले जैसी विभूतियों के आशिरवाद से हो रहा है साथियों अभी कल ही हर्याना और जम्मु कश्मिर के चुनाव परणाम आए है हर्याना ने बता दिया है देश का मूड क्या है मिजाज क्या है दो बार कायरकाल पूरा करने के बाद लगातार तीसरी बार चुनकर आना अईतिहासिक है कॉंग्रेस का पूरा इको सिस्टिम अर्बन नक्सल का पूरा गिरो जनता को गुम्रा करने में जुटा था लेकिन कॉंग्रेस की सारी साजी से द्वस्त हो गई उन्होंने दलीतों के बीच जूट फैलाने की कोशिश की लेकिन दलीत समाज ने इनके खतरनाग इरादों को भांप लिया दलीतों को ऐसास हो गया कि कॉंग्रेस उनका आरक्षन चीन कर अपने वोट मेंग को माटना चाहती है आज हरियाना के दलीत वर्ग ने बीजेपी को रिकॉर्ड समर्थन दिया है हरियाना के OBC बीजेपी के विकास कारियों को देखकर उसके साथ है कॉंग्रेस ने किसानों को भड़काया लेकिन किसानों को पता है कि उससे फसलों पर MSP किसे ने दी हरियाना के किसान बीजेपी की किसान कल्याण योजनाओं से खुश है कॉंग्रेस ने युवाओं को टारियेट किया और अलग-अलग तरीके से उन्हें भड़काने की कोशिश की लेकिन हरियाना के नौजवान हमारी बेहने बेटियां अपने उजवल भविश के लिए भाजपाप पर ही भरोसा कर रहे हैं कॉंग्रेस ने सारे हतकंडे अपनाएं लेकिन हरियाना की जनता ने दिखा दिया वो अब कॉंग्रेस और अर्बन नक्सल के नफरती शडियंत्रों का शिकार नहीं होने वाले साथियों कॉंग्रेस हमेशा बाटो और सत्ता पाओ के फॉर्मिले पर चली है कॉंग्रेस ने बार बार ये सित्य किया है कि वो एक गैर जिम्मेदार दल बन गया है वो अभी भी देश को बांटने के लिए नए नए ने नेरेटिव गड़ रही है कॉंग्रेस समाज को बांटने का फॉर्मिला लाती रहती है कॉंग्रेस देश के मतदाताओं को गुम्रा करने से वाज नहीं आ रही है कॉंग्रेस का फॉर्मूला साफ है कि मुसल्मानों को डराते रहो उनको भाय दिखाओ उनको वोट बेंक के कंवर्ट करो और वोट बेंक को मजबूत करो कॉंग्रेस के एक भी नेता ने आज तक कभी नहीं कहा कि हमारे मुसलिम भाई बहनों में कितनी जातियां होती है मुसलिम जातियों की बात आते ही कॉंग्रेस के नेता पर मुँग पर ताला लगा कर बैठ जाते हैं लेकिन जब भी हिंदू समाज की बात आती है तो कॉंग्रेस उनकी चर्चा जाती से ही शुरू करती है कॉंग्रेस की नीती है हिंदू की एक जाती को दूसरी जाती से लड़ाओ कॉंग्रेस जानती है कि जितना हिंदू पटेगा उतना ही उसका फायदा होगा कॉंग्रेस किसी भी तरीके से हिंदू समाज में आग लगाए रखना चाहती है ताकि वो उस पर राज नितिग रोटियां सेकती नहें भारत में जहां भी चुना होते हैं वहां कॉंग्रेस यही फॉर्मूला लागू करती है अपना वोट बेंग पक्का करने के लिए कॉंग्रेस समाज में जहर घोलने के हर हतकंडे अपना रही है कॉंग्रेस पुरी तरह से सांप्रदाइक और जातिवाद का चुनाव लड़ती रहती है हिंदू समाज को तोड़ कर उसे अपनी जीत का फर्मूला बनाना यही कॉंग्रेस की राजनिति का आधार है कॉंग्रेस भारत के सर्वजन हिताय सर्वजन सुखाय की भावना का दमन कर रही है सनातन परंपरा का दमन कर रही है जिस कॉंग्रेस ने इतने वर्षों तक देश पर राज किया वो सत्ता में वापस के लिए इतनी बैचेन है कि हर रोज नफरत की राजनिति कर रही है कॉंग्रेस की पुरानी पीडी के नेता भी बेबस है और सहाए है कि उनकी इस पार्टी की क्या स्थिती हो गई है कॉंग्रेस की ये स्थिती होने वाली है कॉंग्रेस नफरत फैलाने की सबसे बड़ी फैक्टरी बनने वाली है ये गांधी जी ने आजादी के बाद ही समझ लिया था इसलिए ही गांधी जी ने कहा था कि कॉंग्रेश को खत्म कर देना चाहिए कॉंग्रेश खुद खत्म नहीं हुई लेकिन आज देश को खत्म करने पर तुली हुई है इसलिए हमें सावधान रहना है सतर्क रहना है साथियों मेरा पक्का विश्वास है समाज को तोड़ने की आज जो कोशिश हो रही है ऐसी हर साजिश को महराश्टर के लोग नाकाम करके रहेंगे महराश्टर के लोगों को देश के विकास को सर्वो परी रखते हुए एक जुट होकर बीजेपी महायुति के लिए वोट करना है हरियानातर भाचपा जिंकली अता महराश्टर या पिक्षा मोठा विजय मिलवाई चाहे साथियों पिछले दस वर्ष में हमने देश के विकास के लिए आदुनिक इन्फ्रा बनाने का एक महा यगनश शुरू किया है आज हम सिर्फ बिल्डिंग्स नहीं बना रहे हैं हम एक स्वस्त और सम्रुद्ध महराश्टर की नीव रख रहे हैं एक साथ दस नए सरकारी मेडिकल कॉलेजों की शुरूवात ये केवल दस नए संस्तानों को तैयार करना नहीं है ये लाखों लोगों के जीवन को बहतर बनाने का महा यग्य है ठाने, अंबरनात, मुंबई, नासीक, जालना, बुल्धाना, हिंगोली, वाशीम, अमरावती, भंडारा और गडचिरोली ये मेडिकल कॉलेज इन सभी जिलों में और आसपास के क्षेत्रों में लाखों परिवारों की सेवा का केंद्र बनेंगे इनके चलते महाराष्ट में 900 मेडिकल सीटे बढ़ रही हैं अब महाराष्ट में मेडिकल सीटों की संख्या लगभाग छे हजार हो जाएगी इस बार लाल के लिए से देश्ट ने संकल पलिया है कि मिडल क्लास में मेडिकल लाइन में मेडिकल लाइन में पच्चत्तर हजार नई सीटे जोड़ी जाएगी आज का ये आयोजन इसी दिशा में भी बड़ा कदम है साथियों हमने मेडिकल सिख्चा को सूलब बनाया है इस से महाराष्ट के युवाओं के लिए नए अवसरों के दरवाजे खुल गए है हमारे गरीब और मद्यमबर के जादा से जादा बच्चे डॉक्टर बनें उनका सपना पूरा हो ये हमारी सरकार की प्रात्फिक्ता है एक समय में इस तरह की पढ़ाई के लिए मात्रु भाषा में किताबे ना हो ना भी बड़ी चुनोती थी हमने महाराष्ट के युवाओं के हितों को ध्यान में रखते हुए ये बेजभाव भी खत्म किया है अब महाराष्ट के युवाओं मराथी भाषा में मेडिकल की पढ़ाई कर पाएंगे मराथी भाषा में पढ़कर वो डॉक्टर बनने का सपना पूरा करेंगे साथियों जीवन को आशान बनाने का हमारा प्रयास गरीबी के खिलाब लड़ाई का बहुत बड़ा माध्यम है कॉंग्रेज जैसी पार्टियों ने तो गरीबी को अपनी राजनिती का इंदन बना रखा था इसलिए वो गरीब को गरीब बनाए रखती थी लेकिन हमारी सरकार ने एक दसक के भीतर भीतर पचीश करोर लोगों को गरीबी से निकाला है और देश में स्वास्त सेवाओं का काया कल्प इसका एक बड़ा आधार बना है आज हर गरीब के पास मुप्त इलाज के लिए आईश्मान काड है अब सभी देश वास्यों में जो भी सत्तर के उपर के हैं अब सत्तर साल की उम्र के बुजुर्गों को भी मुप्त इलाज मिल रहा है जन आउशदी केंद्रों पर बेहत कम कीमत पर जरूरी दवाईयां मिल रही है हाट मरीजों के लिए स्टेंट 80-85 परसंट तक सस्ते किये गए हैं हमने कैंसर के इलाज की लिए जरूरी दवाईयों के लिए उसके दाम भी कम किये हैं सरकारी मेडिकल कॉलेजों और अस्पतालों के संख्या बढ़ने से भी इलाज सस्ता हुआ है आज गरीब से गरीब देशवासी को मोदी सरकार ने सामाजीक सुरक्षा का मजबुत कवच दिया है साथियों दुनिया किसी देश में तभी विश्वास करती हैं जब वहां का युवा आत्म विश्वास से भरा होता है आज युवा भारत का आत्म विश्वास भारत के उजवल भविश्वी की नई कहानी है दुनिया के बड़े बड़े देश आज भारत को मानव संसाधन के बड़े केंद्र के रुप में देख रहे हैं हमारे युवाओं के पास पूरी दुनिया में सिख्षा स्वास्थ से लेकर स्वाफ्पेर तक हर ख्षेत्र में अपार आउसर है इसलिए हम अपने युवाओं को ग्लोबल स्टैंडर के मुताबिक स्किल्ड बना रहे हैं आज हम माहराज्ट में विद्या समिक्षा केंद्र जैसे प्रकल्प भी शुरू कर रहे हैं आज हमने मुंबई में इंडियन इंस्टिटूट अब स्किल्स का शुभारम भी किया है इसमें युवाओं को फ्यूचर ओरियन्टेट ट्रेनिंग मिलेगी उनके टैलेंट को बजार की डिमांड के मुताबिक आगे बढ़ाया जाएगा हमारी सरकार ने युवाओं को पेड इंटरंशिप देने की शुरुवाद भी की है भारत की इतियात में पहली बार इस तरह की पहल हुई है अब युवाओं को पांच हजार रुपिये इंटरंशिप के तौर पर मिलेंगे मुझे खुशी है कि हजारों कमपनिया इस अभियान में जुड़ने के लिए युवाओं को इंटरंशिप में मदद करने के लिए रजिस्टेशन करा रही है इस पहल से युवाओं की नीव मजबुत होगी उनको नया अनुभों मिलेगा और उनके लिए नये अवसरों की रह आसान होगी भाई और भेनों युवाओं को लेकर भारत जो प्रयास कर रहा है उसके परणाम भी लगातार सामने आ रहे हैं आज हमारे एजुकेशन इंस्टिटूट्स दुनिया के टॉप इंस्टिटूट्स की बराबरी कर रहे हैं अभी कल ही वर्ल्ड युनिवर्सिटी रैंकिंग आई है इस रैंकिंग के अनुसार भारत में युवाओं के लिए उच्च शिक्षा की रिसर्च की क्वालिटी बदल रही है साथियों आज पूरी दुनिया की नजर भारत पर है भारत दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थववस्ता बन चुका है अब ग्लोबल एकोनॉमिका फ्यूचर भारत से जुड़ा हुआ है भारत की ये आर्थिक प्रगती नए अवसरों को लेकर आ रही है ऐसे खेत्र जिनकी दसकों तक कॉंग्रेस ने उपेक्षा की आज भोक्षेत्र भी असीम अवसरों का स्त्रोध बन रही है जैसे टुरिजम का उदारण है महराष्टा के पास कितनी अमुल्य विरासत है महराष्टा में कितने सुन्दर प्राकृतिक स्थल है अध्यात्मिक केंद्र है इनके इर्दगिर्द हजारों लाखों करोड की इकना में विख्षित हो सकती है लेकिन इन अवसरों का वैसे उप्योग नहीं हुआ जैसा होना चाहिए था कॉंग्रेस को न विकास से मतलब था न विरासत से मतलब था हमारी सरकार में विकास भी है विरासत भी है हम अपने सम्रुद अतीच से प्रेणा लेकर उजवल भविश का निरमान कर रहे है इसलिए आज शिर्डी एरपोर्ट के लिए नए टर्मिनल बिल्निंग का सिलान्यास नागपूर एरपोर्ट का आधुनी करान ऐसे ही कितने ही विकास कारिय आज अनवरत महराष्ट में चल रहे है शिर्डी एर्पोर्ट के नए टर्मिनल से साई बाबा के भक्तों को काफी सुविदा होगी देश विदेश से बड़ी संख्या में स्रद्धालू यहां आ सकेंगे कुछी दिन पहले मैंने अपग्रेडेड सोलापूर एर्पोर्ट का लोकारम भी किया था जब स्रद्धालू एक जगा आएंगे सनी शेंगणपूर तुल्जा भवानी कैलास मंदीर जैसे आज़ पास के दूसरे स्थानों पर भी जरूर जाएंगे इससे महाराष्ट की परियतन एकोनोमी को बुष्ट मिलेगा रोजगार के अवसर बढ़ेंगे साथियों हमारी सरकार का हर निणय और हर निती केवल केवल एक ही लक्ष के लिए समर्पिद है और वो लक्ष है विक्षिद भारत और इसके लिए हमारा विजन है गरीब, किसान, युवा और महिलाओं का कल्यान इसलिए विकास का हर प्रोजेक्ट गाउं, गरीब, मजदूर, किसान के लिए समर्पिद होता है शिर्डी एरपोर्ट में जो अलग-अलग कारगो कॉंप्लेक्ट बना रहे हैं वो किसानों की बहुत बड़ी मदद करेगा इस कॉंप्लेक्ट के द्वारा विबिन्य प्रकार के कृशी उत्पादों को देश और विदेश में भेजा जाएगा इसका फाइदा शिर्डी, लासल गाउं, अहिल्या नगर और नासिक के किसानों को होने वाला है ये किसान प्याज, अंगूर, सैजन, अम्रूत और अनार जैसे उत्पादों को बड़े बाजार तक आसानी से पहुँचा सकेंगे भाई और बेहनों, हमारी सरकार किसानों के हित में लगातार जरूरी कदम उठा रही है हमने बास्मती चावल पर न्यूनतम निर्यात मुल्यकेव खत्ब कर दिया है गेर बास्मती चावल के निर्यात पर प्रतिबंद भी हटा दिया गया है पर बोईल चावल पर निर्यात शुल्क भी आधा हो गया है महराच के किसानों का मुनाफ़ा बड़े इसके लिए सरकार ने प्याज पर लगने वाले एक्सपोर्ट टेक्स को भी आधा कर दिया है हमने खाज दे तेलों के आयात पर बीश प्रतिबंद टेक्स्टाइल इंड़स्ट्री को जिस तरह सपोर्ट कर रही है उससे महराच के कपास किसानों को भी बहुत फाइदा होगा साथियों आपको एक बात हमेशा याद रखनी है महा अगाड़ी महराष्ट को कमजोर करके सत्ता पाना चाहती है जबकि महायुति का संकल्प महराष्ट को मजबूत बनाने का है मुझे खुशी है कि आज महराष्ट एक बार फिर देश की प्रगति को नेत्रुत्व देने के लिए आगे बढ़ रहा है मैं एक बार फिर महराष्ट के लोगों को इन सभी विकास कारियों के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद बढ़ी है बढ़ी है मैं देटर OUT बढ़ करो प्रण देन काries बीजार झाल झाल प्रब्दयाल गजाधारी ज्वेलर्स जो है पिछले 55 सालों से आप सभी का भरोसा आपकी खुशियों के साथ कहीं सुना है रीटेल की दुकान पर हो सेल का दाव जी हाँ नव्या लेकर आया है डिजाइनर सूद्स, कुर्तीज और फाब्रिक्स सबसे सस्ता सबसे अच्छा डिफेंस रोड ममूर पठान कोट कॉंटाक्ट 96141 96141